अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं अपने चैनल पे sabudana का pakoda की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसको मैंने iftar में तैयार किया और ये इतने करारे, इतने crispy और अंदर से इतने सॉफ्ट बने हैं कि बस मज़ा ही आ जाता है इसको खाकर। चलिए देखते हैं इसको कैसे तैयार करना है। इसको बनाने के लिए मैंने 1 कप sabudana लिया था और इसको मैंने वॉश करके भिगो रखा है। बस थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसको भिगो दिया था और ये देखिए ये सॉफ्ट सा हो गया है। 2 से 3 घंटे मैंने इसको थोड़ा सा पानी डालकर भिगो दिया था। तकरीबन आधा इंच हमें पानी ऊंचा रखना है वॉश करने के बाद sabudana को, जिससे कि इसमें और पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है और ये काफ़ी अच्छे से सॉक हो जाता है। इसके साथ मैंने 1 कप चावल लिया है। ये देखिए चावल को भी मैंने अच्छे से वॉश करके भिगो दिया था, इसका पानी मैंने सारा निकाल दिया है। इसी के साथ 1 कप हम दही लेंगे। तीनों इंग्रेडिएंट को हम बराबर ही लेंगे। ये मैंने गाढ़ा दही लिया है, इसी तरह का हमें दही चाहिए गाढ़ा। चावल को हम साइड कर देंगे, दही को हम sabudana में डालेंगे। इसके साथ मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया था और 5 हरी मिर्च, इसका मैंने dardara paste तैयार किया है, ये हम डाल देंगे। ये मैंने डाल दिया है। हाफ टी स्पून हम Zeera डाल देंगे, बस हाफ टी स्पून मैंने डाल दिया है। अब हम चावल का पेस्ट भी ग्राइंडर जार में बना लेंगे। अगर आप भीगा हुआ चावल नहीं डालना चाहेंगे तो आप चावल का आटा भी ले सकते हैं, वो आप डाल लीजिएगा। थोड़ा सा पानी डालकर बस हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। बहुत पतला हमें पेस्ट नहीं तैयार करना है चावल का, बस थोड़ा ठीक ही हम इसका पेस्ट बनाएंगे और इसको हम sabudana में डाल देंगे। इसमें अब हम नमक ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार। यहाँ मैं तकरीबन 1.5 टीस्पून नमक इसमें ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। बस इन सभी को अब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गया, ये देखिए। अब इसको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने से पहले हम इसमें 1 tbsp peanuts powder डाल देंगे, मतलब मूंगफली का पाउडर। ये रोस्टेड मूंगफली का पाउडर मैंने बना लिया था, ये मैंने डाल दिया है। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया मैं इसमें डाल रही हूँ। मिक्स करेंगे और इसको फ्राई करने के लिए ये देखिए मैंने ऑयल को पहले ही कढ़ाई में डाल के गर्म कर रखा है। फटाफट से इसको हम फ्राई कर लेंगे। जैसे और सब पकौड़े डालते हैं उसी तरह से हमें इसका pakoda साइज़ डालना है बनाकर। ये बहुत ही crispy खाने में होता है और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट होता है। आप इसको ज़रूर से try कीजिएगा। ये देखिए इसको मैंने फ्राई कर लिया। बाकी भी हम इसको iftar के टाइम और फ्राई कर लेंगे। इतना मैंने आपको दिखाने के लिए फ्राई किया है। ज़रूर से try कीजिएगा। ये बहुत ही सिंपल और काफ़ी इजी रेसिपी है पकौड़े की। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो चैनल को ज़रूर subscribe करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि क्या होगा कि जो मैं आगे और वीडियोस अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप तक जाएगा। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।